Hello students, class 8th. Today I am teaching you class chapter 4 in history, Tribal Dikus and the Vision of Golden Age. जो ट्राइबल आदिवासी थे, डाइकूज थे और उनका एक स्वर्णिम काल के लिए क्या विजन था। 1895 की अगर हम बात करें, 1895 में एक आदमी था जिसका नाम बिरसा था। तो जो बिरसा था, अगर हम बिरसा की बात करें, सीन रोमिंग द फॉरेस्ट, वो जो बिरसा नाम का आदमी था वो जंगल में क्या किया करता था? वंडरिंग यानी रोमिंग, घूमता था। गांव में छोटा नागपुर, झारखंड के में छोटा नागपुर जो था, झारखंड में छोटा नागपुर में एक गांव में जंगल में घूमता रहता था। People said he has miraculous power, लोगों ने ये कहा उसके पास दैवीय चमत्कारिक शक्तियां हैं। He could cure all disease, वो क्या कर सकता है? सभी बीमारियों को ठीक कर सकता है, क्योर कर सकता है। एंड मल्टीप्लाई ग्रेन, और जो ग्रेन है उसको बढ़ा सकता है, अनाज को। बिरसा हिमसेल्फ डिक्लेयर्ड, बिरसा ने खुद को भी ईश्वर का क्या कहा? खुदा माना, उसने खुद को ईश्वर माना। द गॉड हैड अपॉइंटेड, कि उसने कहा कि ईश्वर ने उसे लोगों की सेवा के लिए भेजा है और जिससे कि लोग कष्टों से निजात पा सकें, यानी कि लोगों को कष्ट से बचाने के लिए ईश्वर ने उसे भेजा है, ऐसा कहना था बिरसा का। Free them from slavery of Dikus, जो आउटसाइडर लोग थे, बाहर के लोग थे, उनको डाइकूज कहा जाता था, उनसे, उनकी गुलामी से बचाने के लिए, यानी कि डाइकूज की गुलामी से आज़ाद करने के लिए उन्हें भेजा था ईश्वर ने। सून, और जल्दी ही जब बिरसा ने इस तरह के थिंकिंग से लोगों को इम्प्रेस किया, सून बहुत जल्दी ही बिरसा के बहुत सारे लोग समर्थक हो गए, फॉलो करने लगे उसे, ये बिलीव करने लगे कि ही वॉज भगवान, वो ईश्वर था। And had come to solve, और उसे वह लोगों की समस्याओं को सॉल्व करने के लिए ही वहां पर आया है। Birsa was born in a family of Mundas, जो बिरसा था वो मुंडा परिवार में पैदा हुआ था। ट्राइबल ग्रुप, जो एक जनजाति समूह था, that live in Chota Nagpur, और ये जो जनजातीय समूह था वो छोटा नागपुर में रहा करता था। But his followers include other tribal of region, लेकिन उसके जो फॉलोअर थे वो जो ट्राइबल्स थे अन्य क्षेत्रों के ट्राइबल जनजातीय लोग भी थे जो उसको मानते थे। संथाल एंड ओरांस, संथाल जो थी वहाँ की एक ट्राइबल कम्युनिटी थी और Oraons all of them in the different way, और वो सभी लोग डिफरेंट वे अलग अलग तरीकों से वे unhappy with the changes they were experiencing. वो एक अनुभव कर रहे थे कि द प्रॉब्लम वो जो फेस कर रहे थे under the British rule, British rule के अंदर, ब्रिटिश राज्य के अंदर जिन प्रॉब्लमों को, जिन समस्याओं को वो अनुभव कर रहे थे और जिन जिन समस्याओं का वो सामना कर रहे थे, अलग अलग तरीके से लोग क्या थे, नाखुश थे, कोई भी खुश नहीं था। अगर हम बात करें their familiar way of life, उनका जो फैमिलियर वे था, परिचित तरीका, seem to be disappearing their livelihood, ऐसा लगता था कि जो उनकी जो लाइवलीहुड है यानी कि जो आजीविका है वो धीरे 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 समाप्त तो होती जा रही, उनकी आजीविका के साधन समाप्त तो हो रहे थे। वेर अंडर थ्रेट, वो एक चेतावनी थी उनके लिए, एक थ्रेट थी, खतरे के कगार में पहुँच चुकी थी। And their religion appear to be in danger, और उनका जो धर्म था वो भी क्या था, खतरे में आ चुका था। What problem did Birsa set out to resolve, और कौन कौन सी जो प्रॉब्लमें थी जो बिरसा को सेट आउट करने के लिए रिसॉल्व करनी पड़ी। And what were the outsider being, और किस तरह से जो आउटसाइडर थे बीइंग रिफर्ड टू, जो बाहर के लोग थे उनको डाइकूच कहा गया। How did they enslave the people, और किस तरह ये बाहर के लोगों ने, डाइकूच लोगों ने उस क्षेत्र के लोगों को अपना दास बना दिया था। What was happening to the tribal people, आखिर इन जनजातीय लोगों को एक हो क्या रहा था ब्रिटिश राज में, ये गुलाम क्यों बनते जा रहे थे। How did their life change, किस तरह से उनका जीवन में परिवर्तन आया। There are some of the question, यहाँ कुछ प्रश्न ऐसे हैं जो हम पढ़ेंगे इस चैप्टर में। You have read about tribal society, हमने इन जनजाति समाज के बारे में पिछले वर्ष भी पढ़ा है। मोस्ट ट्राइब्स जो थे हैड कस्टम्स एंड रिचुअल्स, तो बहुत सारे जो ट्राइबल जनजाति समाज था उसके अपने कुछ रीति रिवाज थे, अपने कुछ संस्कार थे, रिचुअल्स थे, दैट वर वेरी डिफरेंट, जो अन्य संस्कारों से, अन्य धार्मिक संस्कारों से अलग थे। Those laid down by Brahmans के द्वारा जो दिखे जाते थे। This society also did not have the sharp, और इन समाज में एक कोई शार्प सोशल डिवीजन नहीं था, सामाजिक विभाजन तो नहीं था। That was characteristic of caste society. All those who belongs to the same tribe, वो सभी लोग जो एक ही जनजाति से संबंधित थे, thought of themselves as sharing common ties of kinship, एक ही रिश्तेदारी में आते थे, उनमें एक ही जैसी कंडीशन देखने को मिलती थी। However did not mean they were no social and economic difference, हालाँकि इसका अर्थ ये नहीं कि अगर उनमें एक ही ज़्यादा टाइज था, बधे हुए थे एक ही कॉमन शेयरिंग किनशिप से, लेकिन इसका अर्थ ये नहीं है कि उनमें सामाजिक और आर्थिक अंतर नहीं देखा जाता था उन जनजातियों में, बल्कि बहुत सारे अंतर देखे जाते थे। अब अगर हम बात करें कि जो ट्राइबल ग्रुप्स थे, वो किस तरीके से उनकी जो लाइफ थी, लिव कैसे रहते थे वो ट्राइबल लोग, इसका हम अध्ययन करेंगे। बाय the nineteen century में जो ट्राइबल पीपल थे भारत के अनेक हिस्सों में, वो कई तरह की एक्टिविटी में इन्वॉल्व इन्वॉल्व थे, कई तरह के क्रियाकलाप करते हुए पाए जाते थे। समवेयर झूम कल्टीवेटर, उन्हीं में से कुछ लोग वहाँ क्या थे, झूम कल्टीवेटर थे। सम ऑफ देम प्रैक्टिस, और इनमें से कुछ लोग क्या करते थे, झूम कल्टीवेशन करते थे, जो शिफ्टिंग कल्टीवेशन के नाम से भी जानी जाती है। This was done on small patches of land, और जो एक खेती है स्मॉल पैचेज ऑफ लैंड में की जाती थी, मोस्टली जंगलों में ही खेती की जाती थी। जो कल्टीवेटर थे वो कर द ट्री टॉप्स, वो क्या करते थे, ट्री को काट देते थे टॉप से, जिससे कि जो सन की लाइट है वो जमीन तक पहुँच सके, एंड बर्न द वेजिटेशन, और उसके बाद वो उस वनस्पति को जला देते थे, जिससे कि वो कल्टीवेशन के लिए, खेती करने के लिए तैयार हो जाती थी। They spread the ash from the firing, और आग को जलाने से जो, जो राख होती थी उसको वो खेतों में छिड़क देते थे, विच कंटेन पोटास, जिससे जमीन को फर्टिलिटी और पोटास मिल जाता था। दे यूज द एक्स, वो पेड़ों को काटने के लिए कुल्हाड़ी का प्रयोग करते थे, and the hoe to scratch the soil, और मिट्टी के टीलों को करने के लिए होई का प्रयोग किया जाता था। To prepare it for the cultivation. The broadcast the seed, अगर हम बात करें, that is scatter the seed on field instead of plotting the land and sowing the seed, और इस तरीके से वो बीजों का छिड़काव करते थे। That is scatter the seed on the field instead of plotting, plotting के स्थान पर वो बीजों का छिड़काव करते थे, the land and sowing the seed, और बीजों को बोते थे। Once the crop was ready, एक बार जब फसल तैयार हो जाती थी तो उसके बाद वो हार्वेस्ट करते थे, काटते थे, और फिर उसके बाद वो दूसरे मैदान में चले जाते थे। A field that has been cultivated, और एक बार जब उस फील्ड में कल्टीवेशन करने के बाद उसको कुछ सालों तक फैलो, यानी कि उस जमीन पर फिर कुछ नहीं उगाया जाता था कुछ सालों तक, जिससे फिर उस जगह के जो पेड़ थे दोबारा कुछ सालों में दोबारा से रिजनरेट हो जाते थे। शिफ्टिंग कल्टीवेशन जो थी, cultivator are found in the hilly and forest tract में, और फॉरेस्ट एरिया ट्रैक में नॉर्थ ईस्टर्न और सेंट्रल इंडिया में की जाती है। They the lives of the tribal people, और जो इन जनजाति लोगों का जीवन है depend on the free movement within the forest जंगलों में इनका स्वतंत्र रूप से मूवमेंट गति रहती है on being able to use the land जिसमें वो लैंड को यूज़ करने के लिए एबल होते हैं and forest for growing their crops this is the only way they could practice shifting cultivation यही एक तरीका था ओनली वे दे कुड जिसमें वो शिफ्टिंग कल्टीवेशन कर सकते थे। Some were hunters and gatherers उनमें से बहुत सारे हंटर्स थे और गैदरर्स थे। मैनी रीजन्स में जो ट्राइबल ग्रुप थे लिव बाई हंटिंग एनिमल तो कई सारे जो रीजन क्षेत्र थे, उसमें जो ट्राइबल ग्रुप थे, जनजातीय समूह जो था, वो क्या किया करता था? जानवरों का शिकार किया करता था। एंड गैदरिंग फॉरेस्ट और जंगलों से उत्पाद जो होते थे, उनको इकट्ठा करता था। जैसे जंगल से फलों को इकट्ठा करना, सूखी लकड़ियों को इकट्ठा करना, जानवरों के लिए चारा इकट्ठा करना और इमारती लकड़ी घर बनाने के लिए इमारती लकड़ी की व्यवस्था करना। इन सभी चीज़ों पर जो आदिवासी समूह था, वो पूर्ण रूप से डायरेक्टली फॉरेस्ट पर डिपेंड था। They saw forest as a essential उन्होंने जंगल को ज़रूरी बताया सर्वाइवल के लिए, उनके अस्तित्व के लिए। उनका जो अस्तित्व था, उनका जो जीवन का आधार था, वो एक जंगल ही थे। The Khonds were such a community इस तरह जो खोंड थे, खोंड जनजाति जो थी कम्युनिटी वो उड़ीसा के जंगलों में रहती थी। They regularly went out on collective hunt वो रेगुलरली क्या करते थे? कलेक्टिव मतलब पूर्ण रूप से हंट शिकार किया करते थे। Then divided the meat among themselves और उसके बाद उसका जो जानवर का मीट होता था, वो आपस में बांट लेते थे। दे एट फ्रूट वो जंगलों से फूल, फल फूल लेते थे और रूट्स कलेक्टेड और जड़ों को इकट्ठा करते थे फॉरेस्ट से and cooked food within the oil और साल के बीजों से जो तेल निकाला जाता था और महुआ से उनसे वो भोजन को पकाते थे। दे यूज़ मैनी फॉरेस्ट वो कई सारे जंगलों को श्रब्स और रफ्स के रूप में मेडिकल ये दवा के रूप में यूज़ करते थे एंड सोल्ड फॉरेस्ट प्रोड्यूस और जंगल के उत्पाद को स्थानीय बाजारों में बेच के आते थे। जैसे जंगलों से फलों को ले जाते थे या जो लाभदायक जड़ी बूटियाँ बनती थी हर्ब्स प्लांट्स थे, उनको ले जाते थे या हनी शहद ले जाते थे जंगलों में जहाँ मधुमक्खियाँ शहद बनाती थी, या लकड़ियों को ले जाते थे टिम्बर को, या फोडर ले जाते थे जानवरों के लिए, और हंटिंग भी किया करते थे। The local weaver जो स्थानीय बुनकर थे जो बुनने का काम करते थे और जो लेदर चमड़े का काम करते थे, turn to the Khonds when they needed supplies of kusum and palash flower. कुसुम और पलाश के फ्लावर को इकट्ठा करती थी जो खोंड जनजाति थी, टू कलर their cloth, कपड़ों में रंगने के लिए फूलों का इस्तेमाल किया जाता था और चमड़ों का प्रयोग करते थे वो कपड़े बनाने के लिए। इस तरीके से जो from where these forest people get supply of rice and other grains, इन जंगल के लोगों को जो चावल की पूर्ति है और अन्य अनाज की वो कहाँ से प्राप्त होती थी। At time they exchange good, उस समय में वो क्या करते थे, चीज़ों की अदल बदल किया करते थे। Getting what they needed in return for their valuable forest, उन्हें जिस चीज़ की आवश्यकता थी वो प्राप्त करते थे और वैल्यूबल जो बहुत कीमती फॉरेस्ट प्रोड्यूस थे उनको उसके बदले में देते थे। At other time they brought goods within the small amount of earning, और इसी समय वो कुछ चीज़ों को खरीदते थे जो वो जो भी अर्निंग उनके पास रहती थी, स्मॉल अमाउंट रहती थी उनकी आय का, उससे खरीदते थे। Some of them did odd job in the village, इनमें से बहुत सारे लोग गाँव में और जॉब भी किया करते थे, जैसे लोड को उठाना बाहर को और बिल्डिंग्स बना, रोड को बनाना, सड़कें बनाना। While other labour in the field of peasants, और जबकि अन्य लोग किसान, जो किसान थे लेबर के रूप में काम करते थे। When supplied of forest, और जो सप्लाई थी फॉरेस्ट की प्रोड्यूस श्रैंक, यानी कि लड़खड़ाने लगी। ट्राइबल पीपल जो थे had increasingly wander around in search of work, तो वो ट्राइबल पीपल भी, जनजाति लोग भी काम की तलाश में इधर उधर भटकने लगे। As labour many of them like the Baigas of central India, केंद्रीय जो मध्य भारत के जो जनजाति थी Baigas, were reluctant to do work for other, वो बहुत इच्छुक थी दूसरों को काम करने के लिए, दूसरों के लिए काम करने के लिए, वर्क फॉर अदर। बैगाज ने अपने आप को क्या पाया, Baigas saw themselves as people of the forest, जंगल के लोग, उन, उस, उन्होंने अपने आप को जंगल का पुत्र का, जंगल की संतान मानते थे या जंगल के लोग मानते। वो कहते थे कि उन, उन पूरे जंगल पर जो ओपन फील्ड हैं जिन पर इनके कभी पूर्वजों के पूरे अधिकार रहते थे, जो झरने हैं, पहाड़ हैं, खनिज हैं, इन सभी पर वो अपना अधिकार मानते थे और इन सभी चीज़ों पर वो डिपेंडेंट भी थे अर्ली पीरियड से, एंशिएंट पीरियड से। Who could only live on the product, जो केवल जंगल के उत्पाद, उत्पाद पर ही निर्भर रहते थे और उनके उत्पाद पर ही उनकी जो लाइवलीहुड है, आजीविका चला करती थी। चाहे वो मकान बनाने के लिए लकड़ी लेना हो या खाना पकाने के लिए ईंधन लेना हो, लकड़ियाँ या पशुओं के लिए चारा लेने की बात करें हम, या फ्रूट्स की हम बात करें या अपने जानवरों को ग्रेजिंग करने की, जानवरों को चराने की हम बात करें या शिफ्टिंग एग्रीकल्चर की बात करें, ये सभी जो एक्टिविटीज़ हैं वो ट्राइबल पीपल के द्वारा की जाती थी और उनकी जो लाइफ थी पूरी तरह से जंगल पर डिपेंड रहती थी। It was a below the dignity of Baigas to become a labour. उनकी जो डिग्निटी आत्मसम्मान से नीचे स्तर की बात होती है अगर बैगास एक लेबर के रूप में काम करते हैं किसी के लिए, क्योंकि उनके तो पूर्ण रूप से एक नेचर पर आ, उनकी लाइफ डिपेंडेंट थी, फॉरेस्ट पर उनकी लाइफ डिपेंड थी, their life was depend on the forest.